नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल गौवर्मेंट जॉब गेट में दोस्तों इस चैनल के मादम से आपको इंडिया केर छेतर की सरकारी नोगरी की इंफूमिशन वो अपडेट सबसे पहले दी जाती है आज के इस वीडियो में मैं आपको सरकारी नोगरी की इंफूमिशन आप तक पहुंचे तो जल्दि से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजेगा इससे आपको फिरे में सरकारी नोगरी की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और आप इस परकार किसी भी की इंफूमिशन मिस नहीं कर पाऊंगे जो इस चैनल के मादियम से आपके साथ सियर की जाती है तो जी यहां दोस्तों आज हम बात करने जा रहा हैं साथ सितंबर 2020 की आठ बड़ी बर्तियों के बारे में दोस्तों इन बर्तियों के लिए मेल तता फीमेल दोनों ही अपलाई पे साथ वर्ड़साफ या फेसबुक के मादियम से भी जरूर सियर कीजिएगा दोस्तों आज की कुछ बर्तियों के लिए आपको कोई फीस पे निकन्नी और कुछ बर्तियों के लिए आपको कोई वीग्जाम ने देना इंटूविए के वेसिज पे आपको का स्लेक्शन हो जाएगा। आज की सभी बृतियों के लिंक हमने वीडियो के Description पाण में दे रहे हैं। आप लिंक वाशे ऊपन कर लीजेगा और आए बात कर लेता हैं सभी बृतियों की information के बारे में कि तो जी या दोस्तों आज के पहली बृतिया इंडिया क्वालिफिकेशन है डिप्लोमा या बैचलर डिग्री इन रेलेवेंट डिस्प्रेंग दोस्तों इस वर्ति में 28 साल तदा 30 साल तेके इस डिमिट है इसमें वेरियस वैकेंसिया दोस्तों सैल्ली आपको इसमें नोटिफिकेशन दी जाएगी इस वर्ति में 400 रुपए फीशा दोस्तों आज की बरतिनमर 2 है येरफॉर्ज की और इसमें दोस्तों येरमेन ग्रूप Y की बरति वहनी जारी है नॉन टेक्निकल की क्वाल्पिकेशन होनी चीने कटीर्स की इ tradisirm करेंफिके कि बारेधि इस बरति में कوج선 इसमें तो बरती के लिए अपलाई कर सकते हैं और इसकी लाज़ट है दस सितमर 2020 जाता स्रक्षन प्रोसेस की बात है तो इसमें फिजिकल टेस्ट रिटन टेस्ट तता अड़प्टेबिल्टी टेस्ट होगा दोस्तों और इस बरती के लिए आपको ऑन-लाइन अपलाई करना है और इसकी कौपिकेशन है गुजरात यूनियन ट्रेटरी ओफ दमन एंद्वी तथा दादर और नगर हुए लिए दोस्तों आज की बरती नमर तीन है इंटिग्रल कोश फैक्ट्री की यानि की मिनिस्ट्य और रेलवी की इसमें दोस्तों अप्रेंटिस की बरती होनी जारी है और इसम दोस्तों इस बरती में पंदरः साल से चोविस साल मेंग है तोस्तों तोस्तों यस में पर रूल दी जाएगी दोस्तों इस Bowl से आप इस ब़र्ती के लिए एक स्टेंट एड्मिस्टेटिव ओपिस्रट, चीफ कैसियर तता मेटिक वर्कर। दोस्तों इस बरती में कौल्पिके सब्सक्राइब होने चीए बैचल डिग्री या मस्टर डिग्री इस बरती में 18 साल, 21 साल से 35 साल तता 40 साल तक इज लिमेट है दोस्तों , इसमें बेरेस बैकं या एंट्रिव्य होगा और इस बर्ती के लिए आपको ओनलाइन अप्लाई करना दोस्तों इसका लोकेशन रिसी के से आने की उत्रा खंड है दोस्तों आज की बर्ती नमर पांच है इंडियन डेवले की इसमें टीचर की बर्ती होनी जारी है दोस्तों PGT के तता TGT की क्वालिफिकेशन ओने चीए कंडियेट की बारी पास डिग्री तदा पोस्ट ग्रेजिएशन दोस्तों इस बर्ती में 18 साल से 65 साल तक एज लिमिटा है वेरेस इसमें वेकेंशी है सेल लिए आपको इसमें नोटिफिकेशन दी जाएगे दोस्तों इस बर्ती में कोई फीच नहीं है 6 सितमबर से आप इस बर्ती के लिए अपलाई कर सकते हैं और इसकी लास डिट है 9 सितमबर 2020 दोस्तों इस बर्ती में वाक-इंटिविय आपको अटेंड करना है और इसके लिए आपको ओन-लाइन अपलाई करना दोस्तों इसका लोगेशन नौर्थ इस्टरन ड्रेलवे है दोस्तों आज की बर्ती नमर 6 डिस्टिक एंड सेसेंज के ओपिस है और इसमें बोस्त के नाम है क्लास फोर्थ पीवन तथा प्रोस्य सर्वर क्वाल्फिकेशन होनीची कंडिट की मिडियल इस्टेंडर्ड तथा अर्मेटिक कोलिशन दोस्तों इस बर्ती में 18 साल से 35 साल प्लस आपको ग्रेट पे 1650 रुपए मिलेगा दोस्तों तथा पेस्केल होगा आपका 4900 से लेके 10,680 प्लस ग्रेट पे अठारा सव रुपए दोस्तों इस बर्ती में कोई फीच नहीं है दोस्तों आज की बर्ती नमर साथ है SSP की यानि की Ministry of Home Affairs की दोस्तों इसमें Constable की बर्ती होनी जा रही है और इसमें ट्रेड के नाम है दसवी पास और इस बर्ती में आई सीमा रखी गई है दोस्तों 18 साल से 23 साल अठारा साल से 25 साल और 21 साल से 27 साल दोस्तों इसमें टोटल 1525 वैकेंसिया दोस्तों आपको लेबल 3 की सैले मिलेगी 7 CPC के हिसाब से और इस बर्ती में फीच है दोस्तों 100 रुपए और दोस्तो 27 सितमर 2020 इसके लाज डेटा है जाता सेलेक्शन प्रोसेस के बात है तो इसमें एक्जामनेशन होगा तता फीजिकल टेस्ट होगा दोस्तो और इस भरती के लिए आपको आउनलाइन अप्लाई करना है और इसका लोकेशन ओल इंडिया है दोस्तो आज की बरती नमर आठा है इंडियन इस्टीट ओफ मलेरिया रिसर्च की और इसमें पोस्त के नाम है मल्टी टास्किंग स्टाफ डाटा एंट्री ओपरेटर लेफ्ट अगनिशियन प्रोजेक्ट एसिस्टेंट प्रोजेक्ट सैंटिस्ट जूनियर रिसर्च फेलो क्वालिफिकेशन होने चीए कंडियेट की दस्विपाज बारी पास ग्री रिसर्च पोस्त ग्री रिसर्च डिप्लोम तता पीएजडी दोस्तो इस बरती में 25 साल 35 साल तता 40 साल तेकी इस लिमिट है 42 इसमें वेगेंसिया दोस्तो आपको सैली मिलेगी 17,500 से लेके 11,000 इस कोई फीश निया दोस्तो और इस बरती के लिए आपको वाकिन इंट्यूवी अटेंड करना दोस्तो 15 सित्तमबर से लेके 17 सित्तमबर तक इसका लोकेशन दिल्ली है तो दोस्तो यह था 100 डेटेल आज के 8 बड़ी बरतियों का और यदि आप इन बरतियों में से किसी भी पोजिशन के लिए अपलाई करना चाहते हैं तो इसके जनरल कंडिशन तता अलिजबिलिटी क्राटेरियों को ध्यान पुर्भग पढ़ने के बाद और समझने के बाद ही अपलाई कीजिगा दोस्तों यह कंपलसर ही है और आपसे रिकोस्ट है यह दिया आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को भी क्लिक कर देजेगा ताकि सरकारी नोगरी की इन्फोमिशन और अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत सूब कामना है थैंक्यू सो मच